नमस्कार साथियों, सबसे पहले आज मैं Honorable Delhi High Court उच न्यायाले का दिल की घहराईयों से धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि आज उन्होंने एक बहुत प्पून फैसला सुनाते हुए न्याय की जीत और अन्याय की पराजय सुनिश्चित करी जी हाँ, निचली अदालत द्वारा मेरे सरकारी निवास से संबंधित जो फैसला आया था आज Honorable Delhi High Court ने उस फैसले को खारिच किया, उसको दरकिनार करते हुए मेरे पक्ष में, न्याय के पक्ष में फैसला सुनाया साथियों, ये लडाई कोई मकान बचाने की या दुकान बचाने की नहीं है, ये लडाई संबिधान को बचाने की है और मुझे खुछी है कि आज इस लडाई में न्याय की जीत हुई, अन्याय का पक्ष हारा, सब्ते जीता असब्ते हारा लेकिन शायद ही भारत के संसदी इतिहास में ऐसा कभी पहले देखा गया होगा कि एक छोटी सी पार्टी के एक छोटे से संसद को इस प्रकार से प्रतारित किया जा रहा है मैंने आज तक दो बार राज्यसभा में भाशन दिया स्पीच दी जब पहली बार मैं बोला राज्यसभा में अपनी मेडें स्पीच दी उसके कुछी दिनों बाद मेरे सरकारी आवास को कैंसल करने के लिए मुझे चिठी आ गई जब दूसरी बार मैंने राज्यसभा में भाशण दिया उसके बाद तो मुझे राज्यसभा से निलंबित कर दिया, सस्पेंड कर दिया इस प्रकार का राजनेतिक द्वेश और राजनेतिक बदला खोरी से लिये गए फैसले शायद ही कभी राज्यसभा के इतिहास में कभी देखे गए हूँ, आई दिन हम देखते हैं कि कैर भाशपा राजनेतिक दल, विपक्ष के जो राजनेतिक दल है, इंडिया कटवंदन के जो दल है, उनके नेताओं को चुन-चुन के प्रतारित किया जा रहा है, टार्गिट कि लेकिन मैं बीजेपी वालों से कहना चाहता हूं, कि आप मुझे घर से निकाल सकते हैं, आप मुझे संसत से निकाल सकते हैं, लेकिन आप मुझे लाखों करोडों लोगों के दिलों से नहीं निकाल सकते हैं, बहुत-बहुत शुक्रिया, जै हिंद, जै भारत.